आए देखते हैं इन्वेस्टर को किस में ज्यादा कमाने को मिला ये शेर में या निफ्टी-फिटी इंडेक्स में 1-1-2014 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था 6 साल बाद 1-1-1-2020 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था लोगडाउन में जब लोईस्ट प्राइस थी तभी 23rd मार्च को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था और अभी शेर प्राइस है और इंडेक्स है अगर हमें निफ्टी के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे स्टोक में चार बाते होनी चाहिए एक लंबी अउधी में शेर प्राइस बढ़ती रहनी चाहिए दो जब मार्केट में बड़ा फोल आता है तो हमारा स्टोक ज्यादा नहीं गिरना चाहिए निफ्टी के मुकाबले तीन जैसे ही मार्केट रिकवर होती है हमारा स्टोक तेजी से रिकवर भी करना चाहिए निफ्टी के मुकाबले चार हमारा शेर अपने सेक्टर का टॉप शेर होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि ये शेर निफ्टी से बेटर है या नहीं यानि कि पहले तीन पॉइंट्स इस वीडियो में देखे जाएंगे, अगर आपको सेक्टर का टॉप शेर चुनना है, तो उस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है. 1-1-2014 को 1 लाग रुपे इस शेर में इन्वेस्ट किये, छे साल बाद इस शेर में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपे हो गए, मार्च में इस इन्वेस्मेंट की वेल्यू हो गई, और करंट शेर इन्वेस्मेंट की वेल्यू है, 1-1-2014 के दिन एक लाग रुपे निफ्टी 50 शेर्स में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1-1-2020 के दिन वह एक लाग रुपे हो गए मार्च 2020 में उस इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और अभी की वेल्यू है 1st point में निफ्टी हार गया 2nd point में निफ्टी हार गया 3rd point में निफ्टी हार गया 3rd points में ये share ने निफ्टी को हरा दिया है 1 minute के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि ये share और निफ्टी का index जैसे पिछले 7 सालों में चले है वैसे ही अगर अगले साथ सालों तक चले तो उनकी value कहां पहुँचेगी 2020 में किसका performance better रहा ये share का या nifty का ये है पिछले एक महिने का return ये है दो महिने का return ये है तीन महिने का return ये है छे महिने का return और ये है पिछले नव महिने का return तो देखिए दोस्तों इस stock ने nifty को कैसे outperform किया है दोस्तों हमें ऐसे stock में ही invest करना है जो nifty 50 के दिग्ज़ stocks के मुकाबले ज्यादा return दे Thank you